नमस्कार, मैं हूं dharam dubey और sushant singh rajput मामले से जुड़ी एक अहम खबर आपके सामने लेकर हाजिर हो गया हूं। बहुत ही बड़ी निर्देशिका हैं ekta kapoor, Sanjay Leela Bhansali का भी नाम आपने सुना होगा। इन दोनों को मिलाकर लगभग चार लोगों की कोर्ट में हाजिरी हुई है, वो भी sushant singh rajput मामले में। क्या है पूरा माजरा, जान लीजिए इस वीडियो में। दरअसल अभिनेता sushant singh rajput की मौत की साजिश के आरोप में दर्ज पुनरीक्षण वाद पर गुरुवार को एडीजे वन के कोर्ट में सुनवाई हुई है। इस दौरान आरोपित फिल्मकार Sanjay Leela Bhansali, ekta kapoor, भूषण कुमार, साजिद नाडियावाला के अधिवक्ता कोर्ट में उपस्थित हुए। भंसाली की ओर से अधिवक्ता सरोज कुमार व शेष तीनों फिल्मकारों की ओर से प्रिय रंजन उर्फ अन्नू कोर्ट में उपस्थित हुए थे। भंसाली की ओर से पहली बार अधिवक्ता उपस्थित हुए हैं। कोर्ट ने अगली सुनवाई के लिए नौ दिसंबर की तिथि निर्धारित की है। पूर्व में अनुपस्थिति को लेकर फिल्मकारों को नोटिस भी किया गया था। बीते चौदह अगस्त को अधिवक्ता सुधीर कुमार ओझा ने salman khan समेत आठ फिल्मी हस्तियों के खिलाफ जिला व सत्र न्यायालय में पुनरीक्षण वाद दाखिल किया था। इससे पहले जुलाई में सीजेएम कोर्ट में परिवार परिवाद दाखिल किया गया। आठ जुलाई को सीजेएम कोर्ट ने घटना को क्षेत्राधिकार से बाहर बताते हुए परिवाद को खारिज कर दिया। इस आदेश के खिलाफ अधिवक्ता ने पुनरीक्षण वाद वाद दाखिल किया और कहीं ना कहीं कोर्ट द्वारा जिस तरह की चीजें देखी जा रही है, ऐसा मालूम पड़ रहा है कि कोर्ट में हाजिर हुए इन चारों ही निर्माताओं के लिए मुश्किल धीरे-धीरे खड़ी होती नजर आ रही है। sushant singh rajput बॉलीवुड के अभिनेता, चौदह जून को जिनका देहांत हो गया, जो रिपोर्ट विसरा आई उसके अनुसार यह कहा गया कि sushant singh rajput ने सुसाइड किया है, जबकि सीबीआई अपने तरीके से अभी भी जांच पड़ताल पर लगी हुई है। और सीबीआई क्या कहती है sushant singh rajput मामले में, इसके बाद ही हम भी कुछ कह पाएंगे। आपका रिएक्शन बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसे कमेंट बॉक्स में लिखना है। बने रहें हमारे साथ। नमस्कार।